हेलो फ्रेंट्स, मार्केट में आपने कई तरह के टाइमर देखे होंगे, वोट स्पेसिफिक टास्क के लिए यूज किये जाते हैं, हमने भी एक टाइमर बनाया हैं, बट ये थोड़ा डिफरेंट हैं, अब आप सोचेंगे कि इसका यूज क्या है, अगर आपको मल्टिपल करना है, अट डिफरेंट टाइम इवेंट, तो यह आपके लिए काफी उपी होगी है, फॉर एक्जाम्पल, आपको आपकी शॉप में छे बजे लाइट्स ओन करना है, और वो एटमेटिक लिए रात में ग्यार बजे ओफ करना है, वैसे ही गार्डन में वाटर पंप स्टा आपफ बज़िए हैं, और इसकी सेटिंग कैसे की जाती है, यह भी एक्स्प्लेन करने वाले हैं, तो चलिए start करते हैं, फ्रेंट्स यह जुड़ टाइमर सरकुट है, इसमें चार डिफरेंट स्विचेस यूज्ट के ओन बटन भी कहते हैं, इसमें सेट बटन हैं, इंक्रि रिलेज है, three different events के लिए, phonics connector का भी provision किया हुआ है, जिसके through हम load connect करेंगे, OLED display यूज किया है, OLED display में date and time show होता है, power supply section में, आप को 12 volt connect करना होता है, AC या DC आप 12 volt यहाँ पे दे सकते हैं, यहाँ पे bridge circuit, filter circuit and regulator circuit का भी provision किया हुआ है, साथ में, एक 3 volt का battery भी लगाया है, coin sale यहाँ हमने लगाया है, जो RTC के time को properly चलाता है, जब भी power off हो जाता है, तो automatically यह time adjust कर लेता है, relays को drive करने के लिए यहाँ पे हमने opto isolator का भी use किया हुआ है, जो relays को properly run करते हैं, अब आपको इसका program कैसे set करते हैं, वो बताते हैं, इस kit में 4 buttons है, top वाली जो button है, वो set button है, उसको आपको press करना है, प्रेस करने के बाद relay number कौन सा है, वो आपको select करना होगा, increment और decrement button की मदद से आप select कर सकते हैं, उसके बाद आप enter button प्रेस करेंगे, enter button जब हम प्रेस करते हैं, तो वो on time अब आपको यहाँ पे enter करना है, आप again increment and decrement button की मदद से on time set कर सकते हैं, जैसे अभी जो blink कर रहे digits वो hours है, यहाँ पे आपको hours set करना है, enter button प्रेस करके आप minute वाले position पे चले जाएंगे, यहाँ आपको minute set कर देना है, तो अभी हम यहाँ पे एक time set कर देते हैं, जैसे हमने दो बच के 10 minute ऐसा set किया है on time, अभी हम यहाँ पे एक hour set कर देते हैं, अभी जो on time है, उसके बाद off time भी हम यहाँ पे set करके रख देते हैं, आफ time थोड़ा higher रख रहे हैं, कुछ देर के बाद जो भी load है, वो automatically off होना चाहिए, अब हमने इसको set button प्रेस किया, वो value save हो गई है, friends हमें check करना है कि हमने जो time set किया है वो proper है या नहीं, फिर से आप वो set button प्रेस करेंगे, जो भी value या जो event हमने set करके रखा है, time on time या off time वो हमें दिखने लगेंगा, हम second relay के लिए प्रोग्राम कर देते हैं, हमने enter button प्रेस किया है, यहाँ पे again आप on time set कर सकते हैं, on time set करने के लिए आपको फिर से increment button और decrement button की मदद लेनी है, इसके थुरूँ आपको entry कर सकते हैं, enter button से आप position shift कर सकते हैं, जैसे अब हम off time set कर देते हैं, हमने on time 15 रखा हैं, दो पहर के 3 बज़े का हमने set करके रखा हैं, अब off time हम यहाँ पे दो घंटे बाद का रख देते हैं एक event, वैसा हम यहाँ पे set कर देते हैं, जैसे अब यह आप देख रहे हैं, हम increment और decrement बटन की मदद से हमने set करके रख दियां, वैसे ही आप बाहर निकलने की आपको ज़रूँ नहीं है, तीसरे relay के लिए भी आप यहाँ पे time set कर सकते हैं, एंटर बटन आप प्रेस करेंगे, third relay को कब आपको on करवाना है, और कब उसे off करवाना है, यह setting आप इस बटन के तुरूँ कर सकते हैं, इस तरीके से आपको पहले यहाँ पे time set कर लेना है, और जो भी आप event set करेंगे, वो event complete होने पे automatically वो particular device on या off हो जाएंगा, इस वे से यह setting करनी है, फ्रेंड्स अब आपको RTC कैसे set करते हैं, RTC set करने के लिए आपको last वाला जो enter बटन है, उसको praise करना है, उसके बाद आप देखोगे time वाले section में hours blink कर रहा है, इंक्रिमेंट डिक्रिमेंट बटन की मदद से आप current जो भी hours है, minutes है, seconds है, उसको set कर सकते हैं, उसी तरीके से आपको date भी set कर लेनी है, अभी हम यहाँ पे second adjust करते हैं, जैसी हम enter बटन प्रेस करेंगे, यह date वाले section में आ जाएंगा, जो भी current date है, month है, year है, आप इस increment और डि यह भी select कर लेना है, जैसे आज Saturday है, तो हम यहाँ पे Saturday set कर देते हैं, इस तरीके से आपके RTC का setting हो गया है, एक बार आपने program set कर लिया है, जिस भी relay के लिए, उस particular relay के सामने में आपको वो load लगाना है, phonics connector का यहाँ पे provision है, no, nc, pole, यह टर्मिनल पे आप load लगा सकते हैं, 5 ampere का कोई भी load यहाँ पे run हो सकता है, इस kit में एक और provision किया हुआ है, यहाँ पे headers का provision है, उस header के through आप external keypad भी connect कर सकते हैं, अगर आप इससे कोई box में enclosed करना चाहते हैं, तब internal keypad का कोई use नहीं है, आप external keypad से ही सारी setting कर सकते हैं, अब आपको यह जो timer circuit है, इसमें कौन सी IC use की है, उसके बारे में बताते हैं, यह देखिए, यहाँ पे display के अंदर वो IC लगी हुई है, तो हम यह display को निकाल लेते हैं, यहाँ आप देखोगे, तीन IC दिख रही है, जो SMD form में है, उसमें से एक IC है, RTC, एक है EPROM, और एक है microcontroller, microcontroller जो है, वो microchip company का है, तो friends, इस timer का setting कैसे करना है, यह तो अब आप सेख ही गए होंगे, अगर आपको हमारा यह product and जो information हमने आपको share करिए, वो अच्छी लगी है, तो आप video को like and share जरूर करिए, चैनल में पहली बार आये हैं, तो चैनल को subscribe भी कर लिजेगा, क्योंकि इस तरीके के ही helpful content हम आपके बनाते रहते हैं, next time कुछ new topics के साथ में आएंगे, तब तक के लिए, bye bye, thank you